नमस्कार, जैसा कि आप सभी को मालूम है, वर्ष 2002 के अंदर जो एचसीएस भर्ती हुई थी उसमें हुआ था घोटाला और विजिलेंस ब्यूरो ने भी अपनी सौंप दी रिपोर्ट। लेकिन अब इस HPSC भर्ती घोटाले के अंदर आरोपियों पर कार्रवाई को लेकर सीएम लेंगे अंतिम फैसला, ये लिखता है अमर उजाला अखबार। एचसीएस भर्ती 2002 घोटाले को लेकर विजिलेंस ब्यूरो की ओर से 17 साल में तैयार की गई रिपोर्ट मुख्यमंत्री मनोहर लाल के पास पहुंच गई है। अब आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कराने को लेकर अंतिम फैसला मुख्यमंत्री ही लेंगे। उधर सीधे तौर पर HPSC के तत्कालीन और जजपा के मौजूदा नेता डॉक्टर केसी बांगड़ का नाम आने से मामले में राजनीतिक रंग आ गया है, क्योंकि जजपा भाजपा के साथ सरकार में शामिल है। ऐसे में इस मामले में सरकार जल्दबाजी में फैसले की बजाय काफी सोच समझकर आगे कदम बढ़ाएगी। हालांकि ये भी बताया जा रहा है कि भ्रष्टाचार के मामले में खुद मुख्यमंत्री सख्त हैं, ऐसे में इनके खिलाफ केस दर्ज करने की अनुमति देकर एक बड़ा संदेश दे सकते हैं। इस मामले में विजिलेंस ने हरियाणा के पूर्व सीएम और इनेलो प्रमुख ओम प्रकाश चौटाला को सबूत न मिलने पर चौटाला को क्लीन चिट दे दी है। विजिलेंस ने हरियाणा लोक सेवा आयोग के तत्कालीन चेयरमैन सदस्यों समेत अन्य 21 लोगों के खिलाफ अधिनियम के तहत केस दर्ज करने के लिए सरकार से मंजूरी मांगी है। इनमें से आयोग के सदस्य मेहर सिंह सैनी, गुलशन भारद्वाज और परीक्षक के डी पांडे की मौत हो चुकी है। ऐसे में इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती, लेकिन 18 लोगों की मुश्किलें बढ़ना तय है, क्योंकि आप सभी को मालूम है मनमर्जी से बढ़ाए घटाए अभ्यर्थियों के अंक। विजिलेंस ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि इस भर्ती में 15 उम्मीदवारों के या तो उत्तर पुस्तिका में अंक बढ़ाए या फिर साक्षात्कार में अधिक अंक दिए गए। विजिलेंस ने माना है कि 101 अभ्यर्थियों की आंसर शीट में गड़बड़ी पाई गई, साथ ही 15 अभ्यर्थियों को अधिक अंक देकर गलत तरीके से लाभ देना सामने आया है। इनमें नामों समेत पूरी रिपोर्ट विजिलेंस ने सरकार को सौंप दी है और उन नामों के समेत हमने पहली वीडियो के अंदर आपको नाम भी बताए थे और उनकी चयन की पद्धति भी बताई थी, चयन के पद भी बताए थे। तो गाइज ये आज की एक बड़ी अपडेट है एचसीएस भर्ती 2002 के घोटाले को लेकर अब सीएम के दरबार में है अंतिम फैसले की गुहार। तो देखते हैं क्या आएगा रिजल्ट, जो भी आएगा वो आपके पास आपके इसी चैनल पर मिल जाएगा। तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी प्रेस कर लेना, वीडियो को लाइक करना, शेयर दबा के करना। तो आज की फिलहाल इस अपडेट में इतना ही, जल्द मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।